आज हम पढ़ने वाले class_9th NCERT mathematics में टॉपिक है इंट्रोडक्शन टू euclid's geometry. इसमें euclid's geometry के बारे में जानेंगे। सबसे पहले जानेंगे euclid's geometry होती क्या है। The study of solids and planes using Euclid's axioms and postulates. Euclides was an Egyptian mathematician. Euclides जो दिया गया था वो इजिप्शियन मैथमेटिक्स के द्वारा दिया गया था। इसने इसमें स्टडी करी थी सॉलिड्स और प्लेन्स के बारे में, जिसमें विभिन्न प्रकार के Euclid's axioms and postulate study करी हुई थी। यूक्लिड्स एक्सॉम कौन कौन से होते हैं उसके बारे में जानेंगे। So Euclid's axioms, Euclid's axioms are common motions are the assumption of the obvious universal truth that have not been proven. So Euclid's axiom होते हैं, एक्सॉम नंबर फर्स्ट होता है जो कि बोलते हैं things that are equal to the some same thing are equal to one another. इसका मतलब ये है अगर दो सेम इक्वल पार्ट हैं तो उसको हम बराबर लिख सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल है, अगर ए इक्वल टू बी है और बी इक्वल टू डी है तो इसको हम ए इक्वल टू डी लिख सकते हैं। अगर दिया हुआ है ए इक्वल टू बी दिया हुआ है और बी इक्वल टू डी दिया हुआ है, सो हम इसको ए इक्वल टू डी लिख सकते हैं, क्योंकि ए के बराबर बी है और बी के बराबर डी है, इसके कारण हम ए इक्वल टू डी लिख सकते हैं। सो ये जो पहला एजम्पशन है, पहला एजम्पशन क्या है, that things that are equal to the same thing are equal to one another. So A equal to B equal और B equal to D equal to, so इसको हम ए इक्वल टू डी लिख सकते हैं। Next assumption, assume number second है जो, वो है if equal are added to equals the wholes are equal. मतलब अगर कहीं भी दो पॉइंट अगर ऐड कर रहे हैं बराबर तो उसका कोई इक्वल पॉइंट पे, जैसे कोई इक्वल है, जैसे फोर है और दूसरी जगह फोर है, इसमें इक्वल ऐड कर रहा है, जैसे प्लस टू कर रहा है यहाँ पर ऐड, तो ये भी सिक्स आएगा, और यहाँ पर भी प्लस टू ऐड कर रहे हैं तो ये भी सिक्स आएगा, मतलब दोनों बराबर आएंगे। तो एग्जाम नंबर फर्स्ट जो है, सेकंड है, सेकंड का मतलब ये है if equal are added to equals the wholes are equal. मतलब जो उसका ऐड कोई किसी भी इक्वल पार्ट में अगर कोई इक्वल ऐड कर रहा है तो उसका होल जो है वो इक्वल रहेगा। जैसे कि एग्जांपल दिया है four plus two equal to six और four plus two equal to six. Axiom number second. अब एक्सॉम नंबर थर्ड, थर्ड है सब्ट्रैक्शन बेस पे, जिसमें बोला गया if equals are subtracted from equals the remainder are equal. मतलब किसी भी अगर इक्वल पार्ट है तो उसमें से अगर इक्वल सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं तो उसका जो रिमाइंडर बचेगा वो बराबर बचेगा। जैसे मान लो सेवन है और एक जगह सेवन है, दो दो जगह इक्वल इक्वल है, इसमें से माइनस टू कर रहे हैं तो ये भी फाइव आएगा, और इसमें से टू माइनस टू कर रहा है तो ये भी फाइव आएगा। So seven minus two equal to five और सेकंड में भी seven minus two equal to five. तो ये होता है axiom number third. Axiom number third में क्या होता है, if equals are subtracted from equals the remainders are equal. Next है एक्सियम नंबर फोर्थ, ये है things that coincide with one another are equal to one. अगर कोई कोइंसाइड लाइन है एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट के लिए तो वो भी उसके बराबर होगी। जैसे कि ये दिया हुआ है, जैसे मान लो कोई ए पॉइंट है, कोई बी पॉइंट है, ए और बी के बीच में एक लाइन दी हुई है, इसके बीच में ऊपर अगर हम कोइंसाइड लाइन खींचते हैं, मतलब इसके ऊपर एक डबल लाइन खींचते हैं तो वो भी उसके बराबर ही होगी। तो जैसे मान लो ए और बी पाँच सेंटीमीटर की लाइन है और अगर इसके ऊपर हम एक और कोइंसाइड लाइन खींचते हैं ए और बी के बीच ऊपर से, अगर किसी भी लाइन के ऊपर लाइन खींचते हैं उसको हम कोइंसाइड लाइन बोलते हैं, तो वो उसके बराबर होगी। तो एग्जाम नंबर फोर्थ क्या है, things that coincide with one another are equal to one. Axiom number fifth है the whole is greater than the part. किसी भी कोई पार्ट है, कोई होल है, इसमें अगर कोई पार्ट को कट कर देते हैं तो कट कर देते तो हमेशा जो ये बचा हुआ रहेगा, ये होल पार्ट जो है वो हमेशा बड़ा रहेगा। सो, इसमें दिया हुआ, जैसे ये होल पार्ट दिया हुआ, इसमें से कोई कट कर दिया तो इसके बाद जो कट वाला पार्ट होगा वो छोटा होगा और जो इसका बड़ा भाग है वो होल भाग है वो ग्रेटर देन होगा। तो एग्जाम नंबर फिफ्थ क्या है, the whole is greater than the part, part से हमेशा बड़ा होगा। एग्जाम नंबर सिक्स है things that are double of the same things are equal to one another. अगर हम ए इक्वल टू टू भी ले रहे हैं, डबल ले रहे हैं, और सी इक्वल टू टू भी ले रहे हैं, अगर दोनों डबल हैं तो इसको हम ए इक्वल टू सी लिख सकते हैं, क्योंकि ए के इक्वल टू टू भी है और सी के इक्वल टू भी टू भी है, तो हम ए इक्वल टू सी लिख सकते हैं। तो ये एग्जाम नंबर सिक्स होता है, things are double of the same things are equal to an one another. तो ए इक्वल टू बी है अगर और C equal to two B है तो यहाँ पर ए इक्वल टू सी लिख सकते हैं। नेक्स्ट है axiom number seventh, things that are half of the same things are equal to one another. अगर किसी पार्ट का हाफ दिया हुआ है, दोनों बराबर है, तो उसका भी हम बराबर लिख सकते हैं। जैसे A equal to B upon two है और सी इक्वल टू भी बी अपॉन टू है, तो इसमें हम ए इक्वल टू सी लिख सकते हैं। या अगर ये हाफ दिया हुआ है किसी भी चीज़ का तो वो भी हम ले सकते हैं। तो A equal to B upon two है और C equal to B upon two है, तो ए इक्वल टू सी लिख सकते हैं। तो ये एग्जाम होते हैं। एग्जाम कौन कौन से होते हैं एक बार और देख लेते हैं। एग्जाम एग्जाम नंबर फर्स्ट होता है Things that are equal to the same thing are equal to one another. जैसे कि A equal to B, B equal to D है तो ए इक्वल टू डी लिख सकते हैं, इसका एग्जाम्पल है। नेक्स्ट एग्जाम है if equals are added to equal the wholes are equal. अगर कोई भी जगह पे दो इक्वल ऐड कर रहे हैं इक्वल पार्ट में तो दोनों का ऐड जो है वो बराबर आएगा। एग्जाम नंबर थर्ड है if equals are subtracted from the equals the remainder are equal. किसी भी इक्वल पार्ट में से अगर इक्वल हम सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं तो उसका भी जो रिमाइंडर बचेगा वो भी बराबर आएगा। एग्जाम नंबर फोर्थ है things that coincide with one another are equal to one. किसी भी पॉइंट से ए और बी पॉइंट है, इसमें फाइव फाइव सेंटीमीटर की लाइन है, इसके ऊपर अगर कोइंसाइड लाइन खींच रहे हैं तो वो उसके बराबर होगी। एग्जाम नंबर फिफ्थ है the whole is greater than the part. कोई भी होल पार्ट है, वो होल है, उसमें से अगर कोई पार्ट को कट कर देते तो हमेशा जो होल पार्ट बचेगा वो ज़्यादा होगा, तो whole is greater than the part. Axiom number six है things that are double of the same thing are equal to one another. अगर किसी भी चीज़ का कोई डबल है, ए इक्वल टू टू भी है और सी इक्वल टू टू भी है, तो हम ए इक्वल टू सी लिख सकते हैं। एग्जाम नंबर सेवेंथ है things that are halves of the same things are equal to the another one another. मतलब A equal to B upon two है और C equal to B upon two है, तो इसको हम ए इक्वल टू सी लिख सकते हैं। ये एग्जाम होते हैं। इन्हीं एग्जाम से एग्जाम से रिलेटेड एक एग्जाम्पल है, जैसे कि दिया हुआ Prema marked three points A B and C on the line such that B lies between the A and C, help Vela prove A B plus B C equal to A C. एक लाइन है इसमें कि बी इसका मिड पॉइंट है और ए और सी दिया हुआ है, तो A C coincide with A B plus B C. अगर हम ए सी लाइन खींचते हैं तो ए सी लाइन खींचते हैं तो A B plus B C हो जाएगा, इसके ऊपर कोइंसाइड लाइन खींचते हैं तो। तो एग्जाम नंबर इसमें फोर्थ लगेगा यूक्लिड्स का। Say things that are that coincide with one another are equal to one another. हमेशा कोइंसाइड लाइन होगी तो दो की बराबर होगी। So it can be deduced that A B plus B C equal to A C. It has been assumed that there is a unique line passing through two points. So इसमें क्या होगा, इसके बराबर होगी। तो इसका ये प्रूफ हो जाता है। अगर हम ए बी लाइन खींचते हैं और प्लस बी सी लाइन खींचते हैं तो दोनों का मिला करके ए सी लाइन खिंच जाती है, ये आपको मालूम है। तो इसमें कौन सा लाइन इसकी होगी, तो ये इसका प्रूफ होता है। अब इसमें पढ़ते हैं Euclid's Postulates.
So the five postulates of Euclid's are, पांच पोस्टुलेट होते हैं। पहला होता है यूक्लिड्स पोस्टुलेट नंबर वन है, a straight line may be drawn from any one point to any other point. कोई भी एक पॉइंट से कोई भी अदर पॉइंट के लिए हम एक स्ट्रेट लाइन खींच सकते हैं। ये पोस्टुलेट नंबर फर्स्ट है। पोस्टुलेट नंबर फर्स्ट क्या है? Euclid's postulate number first, a straight line may be drawn from any one point to any other point. कोई एक पॉइंट है, दूसरे दूसरा पॉइंट है, उसको बीच में हम एक स्ट्रेट लाइन खींच सकते हैं। Euclid's Euclid's postulate number second है, a terminated line can be produced indefinitely. कोई भी अगर हम कोई पॉइंट से अगर टर्मिनेटेड लाइन खींचते हैं तो ये आगे तक इनडेफिनाइटली जा सकती है। सो, uh, ये है यूक्लिड्स पोस्टुलेट नंबर थर्ड है, a circle can drawn with any centre and any radius. कोई भी सर्किल हम कोई भी सेंटर और कोई भी रेडियस से बना सकते हैं। जैसे कोई सेंटर पॉइंट लिया, इससे हम छोटा सर्किल भी बना सकते हैं, इससे हम बड़ा सर्किल भी बना सकते हैं रेडियस लेकर के। बस रेडियस चेंज करनी पड़ेगी तो उसके हिसाब से हम सर्किल बना सकते हैं। तो ये इसमें एग्जाम्पल दिया हुआ है। नेक्स्ट है exam Euclid's postulate number fourth है, all right angles are equal to one another. कोई भी अगर राइट एंगल है, 90 डिग्री का राइट एंगल होता है, अगर जैसे मान लो ये राइट एंगल है 90 डिग्री का, तो हम इसको कैसे भी रोटेट कर दें वो हमेशा 90 डिग्री का रहेगा, राइट एंगल ही रहेगा। इसको ऐसा बना दें या ऐसा बना दें या फिर इसको ऐसा करके ऐसा भी बना दें तो भी ये राइट एंगल रहेगा। तो कैसे भी डायरेक्शन में बना दें तो राइट एंगल्स रहता है। नेक्स्ट है यूक्लिड्स पोस्टुलेट नंबर फिफ्थ है, if a straight line falling on two straight lines makes an interior angles on the same side of it taken together less than two right angles, then the two right straight lines produced indefinitely meet on that side on which the sum of angles is less than two right angles. अगर कोई दो लाइन है इस टाइप से और इस टाइप से दो लाइनें हैं, इसमें से अगर हम बीच में से इंटरसेक्ट लाइन खींचते हैं तो इसका जो इंटीरियर एंगल बनता है, जैसे ये बना वन, यहाँ पर एंगल टू बना, ये थ्री बना और ये फोर बना। अगर किसी भी एंगल का राइट एंगल जो कि angle one plus angle two अगर 180 डिग्री या इससे ज़्यादा आता है इसका सम, तो ये हमें ये इनडेफिनाइटली खिंचती रहेगी, इसमें कभी मीट नहीं करेगी। और अगर एंगल थ्री और एंगल फोर लेस देन 180 डिग्री हो, राइट एंगल से कम हो, मतलब ये वन हो, तो इसको क्या होगा, आगे अगर हम लाइन को खींचते हैं, इसको आगे बढ़ाएंगे तो कहीं ना कहीं ये लाइन आपस में इंटरसेक्ट करेगी। यही इसमें पोस्टुलेट नंबर फिफ्थ बोलता है। तो फिफ्थ में क्या बताया, ये एक दो लाइनें हैं, इसमें इंटीरियर एंगल एक वन टू थ्री फोर बना है।
थ्री और फोर्थ देखेंगे कि जो 180 डिग्री का इससे कम होगा हमेशा। तो इसको क्या करेंगे, इसको अगर हम स्केल से सीधा लाइन बढ़ा बढ़ा देंगे और इसको हम लाइन को सीधा बढ़ा देंगे तो कहीं ना कहीं ये लाइन क्या करेगी, बीच में एक इंटरसेक्ट पॉइंट बनाएगी, इंटरसेक्ट करेगी, मीट करेगी। और जहाँ पर 180 डिग्री या उससे ज़्यादा होता है तो इसको हम कितना भी बढ़ाते जाएँ ये कभी भी मीट नहीं करेगी, इंडेफिनाइटली तक जाती रहेगी। यही यूक्लिड्स पोस्टुलेट नंबर फिफ्थ होता है। तो यूक्लिड्स पोस्टुलेट जो है ये पांच प्रकार के होते हैं। The five postulates of Euclid's are, first है Euclid's postulate number first, a straight line may be drawn from any one point to any other point. एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट के बीच में हम एक स्ट्रेट लाइन खींच सकते हैं। यूक्लिड्स पोस्टुलेट नंबर सेकंड है, a terminated line can be produced indefinitely. कोई अगर टर्मिनेटेड लाइन बनाते हैं तो वो इंडेफिनाइटली जा सकता है। यूक्लिड्स पोस्टुलेट नंबर थर्ड है, a circle can be drawn with any centre and any radius. कोई भी सेंटर और कोई भी रेडियस के द्वारा हम कोई सर्किल को बना सकते हैं। यूक्लिड्स पोस्टुलेट नंबर फोर्थ है, all right angles are equal to the one another. अगर कोई राइट एंगल है तो उसको हम कैसे भी डायरेक्शन में बना दें वो राइट एंगल ही रहेगा। अब यूक्लिड्स नंबर फिफ्थ है जो कि है, if a straight line falling on two straight lines making the interior angles on the same side of it taken together less than two right angles, then the two straight lines if produced indefinitely meet on that side on which the sum of angles is less than two right angles. जैसे ये दो लाइनें हैं, इसमें से अगर कोई इंटरसेक्ट लाइन खींचते हैं तो इंटीरियर एंगल एक वन बनता है और यहाँ टू बनता है, थ्री बनता है और फोर्थ बनता है। जिस भी इंटीरियर एंगल के बीच सम सम जो है, जैसे मान लो ये है, इसका सम अगर 180 डिग्री या इससे ज़्यादा जाता है तो ये इंडेफिनेटली तक खिंचती रहेगी। और जैसे मान लो ये थर्ड और फोर्थ है, ये 180 डिग्री से छोटा होता है, लेस देन आता है, अगर लेस देन 180 डिग्री है तो ये क्या होगा, ये आगे जा कर के इंटरसेक्ट होगी। ये पोस्टुलेट फिफ्थ होता है। इस टॉपिक से रिलेटेड कुछ इसमें डेफिनेशन है, जैसे कि हम जानेंगे सरफेस, सरफेस क्या होता है। A solid has shape, size, position and can be moved from one place to another. Its boundaries are called surface. कोई भी सॉलिड शेप हो, साइज हो, पोजीशन हो, उसको अगर हम कोई भी एक स्थान से दूसरे स्थान के लिए कोई उसकी बाउंड्री को सरफेस को जो मूव कराते हैं तो उसकी जो बाउंड्री होती है उसको सरफेस बोलते हैं। So a solid has shape, size and position and can be moved from one place to another. Its boundaries are called surface. Curves या फिर स्ट्रेट लाइंस क्या होती हैं? The separate one part of this space from another and one said to have no thickness.
It boundaries of the surfaces are curves are straight lines. कोई भी एक, एक पार्ट होता है सेपरेट पार्ट, अगर स्पेस हो तो इसमें क्या होता है, कोई भी जिसमें थिकनेस नहीं होती है और बाउंड्री सरफेसेज होती है उसको हम कर्व बोलते हैं या स्ट्रेट लाइन बोलते हैं। पॉइंट क्या होता है, the lines and points, line की जो आखिरी हिस्सा होता है उसको हम पॉइंट्स बोलते हैं। इसके कुछ एग्जाम्पल हैं, जैसे कि पहला एग्जाम्पल दिया हुआ है, if A B and C are three points on a line and B lies between A and C, they the proof that A B plus B C equal to A C. एक लाइन दी हुई है जिसमें ए सी पॉइंट है और बी इसका मिड पॉइंट है, तो इसके बीच इसको प्रूव करना है A B plus B C equal to A C के बराबर। सो इसको कैसे करेंगे proof? In the figure given figure A C coincide है A B plus B C से। अगर हम ए बी से यहाँ ए बी मिला लेते हैं और बी सी मिला लेते हैं तो ये बन जाता है टोटल ए सी, जो कि ए सी का ये क्या होगा, कोइंसाइड लाइन होगी। So also Euclid's axiom number fourth होता है, says that things which coincide with one another are equal to one another. So it can be deduced that A B plus B C equal to A C के बराबर होगा। So note that is in this solution it has been assumed that this is a unique line passing through two parts हो जाएगा। एग्जाम्पल नंबर सेकंड है, prove that an equilateral triangle can be constructed on any given line segment. कोई अगर लाइन सेगमेंट है उसके द्वारा कोई हम राइट एंगल बना सकते हैं, उसके बारे में ये बताया गया है। तो सबसे पहले इसमें क्या किया हुआ है, इसका सॉल्यूशन है। सॉल्यूशन में सबसे पहले इसमें किया गया है, a line segment of any length is given A B. जो ए और बी पॉइंट है इसमें से हम एक लाइन सेगमेंट करते हैं फर्स्ट वाले में। सेकंड में क्या होता है, here you need to do some construction using Euclid's postulate number third. You can draw a circle with point A on the center and B on the radius. So क्या होता है, जैसे ए बी पॉइंट लिया है तो इस ए बी पॉइंट के लिए सेंटर से लेकर के एक बी पॉइंट पर रख करके ये सर्कल बना देते हैं और ए पॉइंट पर रख करके ये सर्कल बना देते हैं। ये सर्कल बन जाएगा तो यहाँ पर एक पॉइंट मिल जाएगा, सी पॉइंट कहलाएगा। अब तीनों सी पॉइंट को मिलाने के बाद इसको स्ट्रेट लाइन खींच देते हैं। सो लिखा है similarly draw another circle with point B at the centre B A as the radius. The two circles meet on point C. So now draw a line segment A C and B C in form triangle A B C. Third, तो इसमें हम क्या करेंगे, जो पॉइंट मिला इसमें हम स्ट्रेट लाइन इसको खींच देंगे, इसको मिला देंगे और इसको मिला देंगे, तो ये एक ट्रायंगल बन जाता है, इक्विलेटरल ट्रायंगल बन जाता है। तो इक्विलेटरल ट्रायंगल बनाने के लिए क्या करेंगे, जो फर्स्ट कंडीशन है उसमें हमको दो लाइन का सेगमेंट, स्ट्रेट लाइन सेगमेंट बनाएंगे। दो लाइन, दो पॉइंट लिए हैं, कोई भी दो पॉइंट लेकर के इसको एक स्ट्रेट लाइन सेगमेंट बनाया। इसके बाद इस पॉइंट से लेकर के हाफ इसमें लेकर के यहाँ का इसका सर्किल बना दिया और बी पॉइंट का लेकर के यहाँ पर सर्किल बना दिया इसका। तो इसका क्या हो जाएगा, यहाँ पर सेंटर आ जाएगा। तो सेंटर पॉइंट सी आ जाएगा, तो इसको हम स्ट्रेट लाइन खींच देंगे तो ये इक्विलेटरल ट्रायंगल बन जाता है।